नमस्कार दोस्तों दोस्तों हमें कई सारे कमेंट मिले कि सर कुछ ऐसे वर्काउट्स बताएं जिन्हें हम घर पर कर पाएं और अपनी बोडी को सुन्दर और अट्रेक्टिव बना पाएं दोस्तों अगर आप जिम नहीं जाना चाहते हैं और घर पर ही एक सुन्दर बोड़ी बनाना चाहते हैं कम समय में तो आपको अपर बोड़ी पर विशेष ध्यान देना होता है दोस्तों आज के इस वीटियो में मैं आपको पांच ऐसे वर्काउट्स बताऊंगा जिनहें आप अगर एक महिने तक करते हैं तो आपकी अपर बोड़ी काफी सुन्दर बन जाएगी आप जो शर्ट पहनेंगे वो पहले से काफी अलग फिटिंग में आएगा और काफी अट्रेक्टिव शेप बन जाएगी इन वर्काउट्स को गर पर करने के लिए आपको किसी भी मशीनरी का यूज नहीं करना है केवल आप बोड़ी वेट से ये वर्काउट कर पाएगे दोस्तों इन वर्काउट्स को आप शुरुआत में अपनी शमता के अनुसार करें और फिर आप धीरे धीरे उनके सेट्स और रैप्स बढ़ाते जाएगे आप देखेंगे कि कुछ ही समय में आपकी बोड़ी काफी बढ़िया बन जाएगी तो चलिए बिना समय गवाएग वर्काउट्स को जानते हैं दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है वार्म अप करना है और सिंपल पुश अप लगाने है सेट और रैप्स आप अपनी शमता के अनुसार लगाएगे और धीरे धीरे आप बढ़ाते जाएगे उसके बाद आपको क्या करना है बाइसेप पुश अप्स लगाने हैं आप वीडियो में देख सकते हैं दोनों मुठ्यों को पास में रखकर कोहनी को आपको जमीन पर टच करना है दोस्तों ये पुश अप आप अपनी शमता के अनुसार लगाएगे ये आपके शोल्डर, ट्राइसेप्स और बाइसेप्स को गेन करते हैं आप एक महिने में ये तीनों मसल्स काफ़ी आसानी से गेन कर लेंगे उसके बाद दोस्तों वर्काउट करना है आपको साइड बाइस साइड पुश अप्स ये पुश अप आप वीडियो में देख सकते हैं कि आपको कैसे परफॉर्म करने हैं इसमें आपको पुश अप भी लगाना है और फिर दूसरे हाथ पर वेट लेके पुश अप लगाना है और ऐसे आपको ये प्रोसेस करनी है दोस्तों ये पुश अप आपकी चेस्ट, बाइसेप, ट्राइसेप और शोल्डर तीनों को स्ट्रेच करता है, साथ ही बेक को भी स्ट्रेच करता है इससे आपकी अपर बोडी काफी सुन्दर बन जाएगी और चेस्ट निकलने में भी काफी आसानी रहेगी ये वर्काउट करने के बाद आपको तीसरे वर्काउट में करने हैं दाइमंड पुश अप चोटे मोटे 10-12 मसल्स को स्ट्रेज करता है जो कि आपकी अपर बोड़ी चेस्ट को निकाल ले में विशेश भूमिका निभाते हैं तो आप डाइमंड पुश अप भी जरूर लगाएं उसके वाद आखरी में आपको लगाने हैं शोल्डर पुश अप्स दोस्तों शोल्डर को गेन करना भी अपर बोड़ी में काफी important होता है क्योंकि अगर शोल्डर कमजोर होता है तो आपका गला पतला दिखाई देता है और अपर बोड़ी muscular दिखाई नहीं देती है इसलिए आपको शोल्डर पुश अप भी लगाने हैं कैसे लगाने हैं आप वीडियो में देख सकते हैं आपको कमर से उंचा होकर ये push-up लगाने होते हैं दोस्तों ये आपके back को भी gain करता है उसी के साथ push-up के सारे फाइदे आपको देता है दोस्तों और टोटल पाँच तरीके के push-ups हैं जिन्हें आपको लगाने हैं तो इसमें आपको काफी सारी एनरजी भी वेस्ट करनी होगी तो आप क्या करें आप अपनी शमता के अनुसार इन्हें डिवाइड करके धीरे धीरे बढ़ाते जाएं और अच्छी डाइट का भी प्रियोग करें दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दे और कमेंट में ज़रूर बताएं कि नेक्स नेक्स वीडियो आप किस पर चाहते हैं उसी के साथ जल्दी हाजिर होंगे एक और वीडियो के साथ धन्यवाद